नमस्कार मित्रों, साथियों ये कहानी आपको जगजोर देगी मित्रों आपसे मेरी ये गुजारेश है कि इस कहानी को कुछ समय निकाल कर जरूर सुनें और सियर भी करें जिससे इसकी सीख औरों को भी मिलें साथियों एक वार एक हंस और हंसनी हरी दुआर के सुरम्य वाता वरंड से भटकते हुए उजडे वीरान और रेगिस्तान के इलाके में आ गई हंसनी ने हंस को कहा कि ये किस उजडे इलाके में आ गई है यहाँ ना तो जल है न जंगल और ना ही ठंडी हवाएं हैं यहां तो हमारा जीना मुश्किल हो जाएगा अब भटकते भटकते शाम हो गई तो हंस ने हंसनी से कहा कि किसी तरह आज की रात बितालो सुबह हम लोग हरी दुआर लोट चलेंगे रात हुई तो जिस पेड़ के नीचे हंस और हंसनी रुके थे उस पर एक उल्लू बैठा था वह जोर से चिलाने लगा हंसनी ने हंस से कहा अरे यहां तो रात में सो भी नहीं सकते ये उल्लू चिला रहा है अब हंसने फिर हंसनी को समझाया कि किसी तरह रात काट लो मुझे अब समझ में आ गया है कि ये इलाका वीरान क्यूं है ऐसे उल्लू जिस इलाके में रहेंगे वो तो बीरान और उजड़ा रहेगा ही पेड़ पर बैठा उल्लू दोनों की बातें सुन रहा था सुबह हुई उल्लू नीचे आया और उसने कहा कि हंस भाई मेरी वज़े से आपको रात में तकलीफ हुई मुझे माफ कर दो हंस ने कहा कोई बात नहीं भाईया आपका धन्यवाद यह कहकर जैसे ही हंस अपनी हंसनी को लेकर आगे बढ़ा पीछे से उल्लू चिल लाया अरे हंस मेरी पत्नी को लेकर कहा जा रहे हो हंस चौका उसने कहा आपकी पत्नी अरे भाई ये हंस नहीं है मेरी पत्नी है मेरे साथ आई थी मेरे साथ जा रही है उल्लू ने कहा खामोस रहो ये मेरी पत्नी है दोनों के वीच बिवाद सुरू हो गया और बिवाद बढ़ गया पूरे इलाके की लोग एकत्रित हो गए जन्ता बैठी पंचायत बुलाई गई पंच लोग भी आ गई बोले भाई किस बाद का बिवाद है लोगों ने बताया कि उल्लू कह रहा है कि हंसनी उसकी पत्नी है और हंस कह रहा है कि हंसनी उसकी पत्नी है लंबी बैठा और पंचायत के बाद पंच लोग किनारे हो गए और कहा कि भाई बात तो सही है कि हंसनी हंस की ही पत्नी है लेकिन ये हंस और हंसनी तो अभी थोड़ी देर में इस गाउं से चले जाएंगे हमारे बीच में तो उल्लू को ही रहना है इसलिए फैसला उल्लू के ही हक में होना चाहिए फिर पंचों ने अपना फैसला सुनाया और कहा कि सारे तथ्यों और सबूतों की जाच करने के बाद ये पंचायत इस नतीजे पर पहुंची है कि हंसनी उल्लू की ही पत्नी है और हंस को तत्काल गाउं छोड़ने का हुकम दिया ये सुनते ही हंस हैरान हो गया और रोने चीखने और चिलाने लगा कि पंचायत ने गलत फैसला सुनाया उल्लू ने मेरी पत्नी ले ले रोते चीखते जब वह आगे बढ़ने लगा तो उल्लू ने आवाज लगाई हे मित्र हंस रुको हंस ने रोते हुए कहा कि भाईया अब क्या करोगे पत्नी तो तुमने ले ही ली अब जान भी लोगे क्या उल्लू ने कहा नहीं मित्र ये हंसनी आपकी पत्नी थी और है और रहेगी लेकिन कल राप जब मैं चिला रहा था तो आपने अपनी पत्नी से कहा था कि ये इलाका उजड़ा और वीरान इसलिए है क्योंकि यहां उल्लू रहते हैं मित्र ये इलाका उजड़ा और वीरान इसलिए नहीं है कि यहां उल्लू रहता है ये इलाका उजड़ा और वीरान इसलिए है क्योंकि यहां पर ऐसे पंच रहते हैं जो उल्लू के हक में फैसला सुनाते हैं तो मित्रों सायद इतने साल की आजादी के बाद भी हमारे देश की दुर्दसा का मूल कारण यही है कि हमने उम्मीदवार की योगिता नाग देखते हुए हमेशा ये हमारी जाती का है ये हमारी पार्टी का है इसके आधार पर अपना फैसला उल्लू के ही पक्ष में सुनाया है देश की बदहाली और दुर्दसा के लिए कहीं न कहीं हम भी जिम्मेदार है मित्रों कहानी अच्छी लगे तो आगे भी बढ़ा दे तो आपकी बड़ी महरवानी होगी साथियों ये कहानी आपको कैसे लगी कृपिया मजे कमेंट में बताइए कहानी यदि अच्छी लगी हो तो लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए मिलते हैं फिर एक और नई कहानी और प्रिणन दायक कहानी लेकर तब तक के लिए नमस्कार जय स्री रांत